Hello everyone, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? I hope so आप सब बहुत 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 अच्छे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम अपनी स्टोरी डोंट लीव मी का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। और जो कोई चैनल पर न्यू है, स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए फ्रेंड्स स्टोरी की स्टार्टिंग करते हैं। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जहाँ ईबो जो डायना को देखकर पूरी तरीके से शौक था, वहीं जान जो डायना को ईबो से इंट्रोड्यूस कराता है और वो बताता है कि ईबो उसका बॉयफ्रेंड है, जिस पर डायना पूरी तरीके से शॉक्ड हो जाती है। लेकिन उसे बहुत गुस्सा भी आता है क्योंकि उसे बहुत जेलस फील हो रहा था जिस तरीके से जान ईबो की केयर कर रहा था उसके सामने, तो उसे बहुत अजीब फील हो रहा था, बहुत उसे गुस्सा आ रहा था। लेकिन वो जान के सामने ऐसा प्रिटेंड नहीं होने देती, जहाँ चेंग डायना को देखकर बहुत गुस्सा होता है। अब हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग का सीन देखते हैं, जहाँ देखते हैं ईबो जो धीरे धीरे अपनी आईज ओपन करता है। तभी वो देखता है वो बिल्कुल जान की चेस्ट से चिपटा हुआ है, चिपका हुआ है। जैसे ही जान को ऐसे देखकर ईबो के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। तभी वो जान के फेस पे जो उसके फोरहेड पे थोड़े बाल आ रहे थे उसे वहाँ से हटाता है और जान के फोरहेड पे किस करता है। जान जो धीरे धीरे अपनी आईज ओपन करता है और ईबो को ऐसे देखता है। तभी वो कहता है गुड मॉर्निंग पपी। ईबो जान के मुंह से ऐसे सुनता है तो उसके फेस पे एक स्माइल आ जाती है और कहता है गुड मॉर्निंग जान का। तभी ईबो जान कहता है और कैसी नींद आई मेरे मेरे बेबी को? ईबो कहता है पर जान का आप इतना लेट क्यों आए, मैं कितना वेट किया आपका मैंने। जान कहता है सॉरी बेबी, मैं बस वो डायना के साथ उसे थोड़ा काम था, मैं बस उसकी काम में हेल्प कर रहा था और मुझे पता ही नहीं चला बेबी, I am sorry. ईबो जो एक स्माइल करता है और कहता है कोई बात नहीं जान का, मैं समझता हूँ, ऐसा कहता है। जान जो ईबो को ऐसे देख रहा था उसके फेस पे एक स्माइल आ जाती है। ईबो जैसे ही उठने वाला था तभी जान ईबो को उसकी कमर से पकड़कर अपनी तरफ खींच लेता है। ईबो जो पूरी तरीके से जान की चेस्ट पे आके गिरता है। ईबो की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और कहता है जान का। जान कहता है बेबी I love you. जान एक स्माइल, ईबो एक स्माइल करके कहता है I love you जान का। तभी ईबो कहता है पर जान का मुझे उठने दीजिए, मुझे आपके लिए ब्रेकफास्ट भी बनाना है, आपको पता है ना आपको सुबह ही सुबह ऑफिस जाना है। तभी जान कहता है पर बेबी मैं थोड़ी देर तुम्हारे साथ ऐसे ही रहना चाहता हूँ। ईबो एक स्माइल करता है और कहता है जान का मुझे पता है आप ऐसे रहना चाहते हो और उसके लिए पूरी नाइट है, आप नाइट में भी मेरे साथ ऐसे रह सकते हैं। अब उठिए, मुझे भी कॉलेज जाना है और मुझे चैंग को भी उठाना है।
जान एक स्माइल करता है और तभी वो ईबो के लिप्स पे एक छोटा सा किस करता है। ईबो जो थोड़ा शर्मा जाता है, जान ईबो को ऐसे देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है। जब ईबो थोड़ा शर्मा जाता है, उसका फेस थोड़ा रेड हो जाता है। जान को ईबो को इस तरीके से देखना उसे बहुत क्यूट लगता है। ईबो जो धीरे से उठता है और सीधा वॉशरूम में भाग जाता है। ईबो को ऐसे देख के जान को अपने फेस पर बहुत बड़ी स्माइल आ जाती है। अब हम सीधा थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं, जहाँ हम देखते हैं ईबो जो नीचे ब्रेकफास्ट बना रहा था। तभी डायना जो सीधा किचन में आती है, वो ईबो को इस तरीके से देखते हुए देखती है। फिर वो ईबो के पास आती है और ईबो से कहती है, गुड मॉर्निंग ईबो। ईबो जैसे ही डायना को देखता है, उसके फेस पे भी एक स्माइल आ जाती है और वो भी कहता है, गुड मॉर्निंग डायना जी, क्या आपको कुछ चाहिए? डायना कहती है, नहीं, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं तो बस मुझे एक कप कॉफ़ी चाहिए, क्या तुम मेरे लिए बना दोगे? ईबो हम्म कहता है, वो कहता है, ठीक है, आप वहाँ वेट कीजिए, मैं आपके लिए कॉफ़ी बनाता हूँ, ऐसा कहता है। तभी डायना जो हम कहती है और वहीं जाके ब्रेकफास्ट टेबल के सामने बैठ जाती है। तभी जान जो धीरे धीरे नीचे आता है और चेंग भी, चेंग जान को गुड मॉर्निंग विश करता है। जान चेंग को देख के गुड मॉर्निंग कहता है और वो दोनों भी नीचे आ जाते हैं। तभी डायना जैसे ही जान को देखती है, वो जल्दी से खड़ी होती है और दौड़कर जान के गले से लग जाती है और कहती है, गुड मॉर्निंग जान। जान जो डायना को ऐसे देखता है उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो देख रहा था दूर से ईबो जो देख रहा था कि डायना किस तरीके से जान से चिपक चुकी है, इसलिए उसे बहुत अजीब लगता था, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहता। तभी जान धीरे से डायना को खुद से दूर करता है और कहता है, ठीक ठीक है ठीक है डायना, गुड मॉर्निंग, जाओ तुम वापस वहीं बैठ जाओ। जान जो सीधा किचन में अंदर आ जाता है, वो ईबो के पास आता है और ईबो के चिक पे एक छोटा सा किस करता है। ईबो जो एक स्माइल करता है। तभी जान कहता है, बेबी क्या मैं तुम्हारी कोई हेल्प करूं? ईबो कहता है, बिल्कुल नहीं जान का, सब कुछ रेडी है, बस मैं मिस डायना के लिए एक कप कॉफ़ी बना रहा हूँ। जान कहता है, पर तुम क्यों बना रहे हो, तुम मेरे से कह सकते हो ना। ईबो तुम सबके काम के लिए नहीं हो, तुम हमारे लिए ब्रेकफास्ट बनाता है बनाते हो क्योंकि हमें पसंद है, पर डायना के लिए कॉफ़ी। तभी ईबो कहता है, कोई बात नहीं गग्गा, वो हमारी गेस्ट हैं और मैं इतना कर सकता हूँ। जान जब ईबो के मुँह से ऐसे वर्ड सुनता है तो उसे बहुत अच्छा लगता है। तभी वो धीरे से ईबो के लिप्स पे एक छोटा सा किस कर लेता है, जिसे डायना देख रही थी। उसके फेस पे एक उसके फेस पे गुस्सा साफ देखा जा सकता था। चेंग जो डायना को ऐसे देखता है, तभी वो डायना से कहता है, क्यों डायना, गगा और ईबो दोनों साथ में बहुत अच्छे लगते हैं ना? डायना जैसे ही चेंग की तरफ गुस्से देखती है, वो एकदम गुस्से में चेंग को देख रही थी। चेंग एक स्माइल करता है और कहता है, मैं जानता हूँ डायना, गगा अभी तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानते, लेकिन जिस दिन गगा को तुम्हारा सच पता चलेगा ना, गगा तुम्हें निकाल के फेंक देंगे। डायना एक स्माइल करती है और कहती है, क्या तुमने कोशिश की, क्या तुम कर पाए? मैं अच्छे से जानती हूँ जान मुझे कभी नहीं फेंकेगा, समझे तुम? और तुम्हें क्या लगता है तुम ऐसा कुछ कर पाओगे या वो ईबो? बिल्कुल नहीं। चेंग जैसे ही डायना की ये बात सुनता है वो अपनी मुट्ठियाँ भींच लेता है। डायना एक स्मक करती है और कहती है, वैसे भी बेबी चेंग तुमने कितनी कोशिश की थी, फिर उसका उल्टा ही हुआ ना तुम्हारे साथ, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ दोबारा ऐसी कोई कोशिश मत करना, समझे तुम? ऐसा कहती है चेंग जिसे बहुत गुस्सा आ रहा था। वहीं डायना जो अपने मन में सोचती है, मुझे कुछ तो करना होगा, इस ईबू को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी जान की लाइफ से दूर करना होगा, नहीं ये लड़का मेरे जान को कभी मेरे करीब नहीं आने देगा, ऐसा सोचती है। तभी जान और ईबू दोनों बाहर आते हैं। ईबू जो कॉफ़ी का मग लेके आया था वो डायना के सामने करता है। डायना एक स्माइल करती है और ईबू को thank you कहती है। ईबू भी बस एक स्माइल करता है। उधर जान जो सीधे चेयर पर बैठ जाता है। तभी ईबू जो अंदर जाने वाला ही था कि जान उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है, तुम कहाँ जा रहे हो? ईबू कहता है, गगा मैं सारा ब्रेकफास्ट इधर लग, टेबल पे लगाता हूँ। जान कहता है, बिल्कुल नहीं। तभी वो एक मेड को बुलाता है और सारा ब्रेकफास्ट टेबल पे लगाने के लिए कहता है। मेड जो सारा ब्रेकफास्ट टेबल पे लगा देती है। ईबू, जान, चेंग, डायना चारों बैठे हुए थे। तभी ईबू जो खड़ा होता है जान को और चेंग को अच्छे से ब्रेकफास्ट सर्व करने लगता है। डायना ये सब कुछ देख रही थी। तभी वो देखती है कि चेंग और जान कैसे, सॉरी चेंग और ईबू दोनों कैसे एक दूसरे के बहुत करीब हैं, क्योंकि डायना को नहीं पता है कि चेंग ईबू का बेस्ट फ्रेंड है। वो अपने मन में कुछ सोचती है और एक स्मक करती है और अपने मन में कहती है, कुछ भी हो जाए मुझे बस जान के सामने ये प्रूव करना होगा। ईबू जो जान की तरफ एक स्माइल करता है और जान को भी ब्रेकफास्ट सर्व करता है। सभी लोग उधर डायना ईबू की तरफ देखती है। तभी जान कहता है, डायना तुम भी ब्रेकफास्ट लो, ऐसा कहता है। चैंग कहता है, डायना क्या तुम किसी का वेट कर रही हो, तुम भी ब्रेकफास्ट लो और शुरू करो। डायना को लगा था कि ईबो उसे भी ब्रेकफास्ट सर्व करेगा, लेकिन ईबो जैसे ही डायना की तरफ जाने वाला था कि जान ईबो का हाथ पकड़ लेता है और कहता है, बेबी तुम भी बैठो, चलो तुम्हें भी नाश्ता करना है ना, ऐसा कहता है। और जान के सामने ईबो के सामने वो एक प्लेट रखता है और उसमें अपने हाथों से सर्व करने लगता है। ये देखकर तो डायना को बहुत गुस्सा आता है। डायना अपना हाथ उधर टेबल के नीचे मुट्ठियाँ बीच लेती है और अपने मन में कहती है, तुम उसे इस तरीके से मेरे सामने ब्रेकफास्ट सर्व नहीं कर सकते, ये सिर्फ मेरा हक है और तुम इतना प्यार सिर्फ मेरे लिए कर सकते हो जान, ना कि इस लड़के के लिए, समझे तुम? ऐसा कहती है। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। वहीं चेंग जो डायना के फेस को देख सकता था, उसे बहुत अच्छा लग रहा था। तभी सभी लोग अपना ब्रेकफास्ट फिनिश करते हैं। ब्रेकफास्ट फिनिश होने के बाद जान कहता है, बेबी मुझे ऑफिस जाना है, और चेंग और ईबो तुम दोनों अच्छे से कॉलेज जाना, ठीक है? जान ईबो और चेंग हूँ कहते हैं। जान जो सीधा ऊपर जाता है और ईबो को अपने पास आने का इशारा करता है। चेंग कहता है, गगा तुम्हें ईबो बुला रहे हैं, तुम जाओ। ईबो इसका फेस थोड़ा रेड हो गया था, तभी वो ऊपर चला जाता है। चेंग डायना की तरफ एक स्माइल करता है और कहता है, डायना तुम गलत हो इस बार, इस बार तुम्हें मुंह की ही खानी पड़ेगी और मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ अगर कुछ भी हुआ तो देख लेना। गगा हमेशा ईबो को। तभी डायना कहती है, तुम टेंशन मत लो बेबी चेंग, तुम देखना मैं क्या करूँगी, मैं इस ईबो नाम के लड़के को तुम्हारी गगा की लाइफ से दूर कर दूंगी, तुम देखना। चेंग जैसे ही ये सुनता है, एक पल के लिए तो चेंग परेशान हो जाता है। तभी चेंग गुस्से में कहता है, अगर तुमने ऐसा कुछ करने की कोशिश की ना तो तुम याद रखना, तुम्हें पता भी नहीं मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगा। तभी डायना कहती है, पर मुझे ऐसा क्यों लगता है कि चेंग से भी ज़्यादा तुम उस लड़के की ज़्यादा केयर करते हो? तभी चेंग कहता है, ऑफ कोर्स मैं उसकी बहुत केयर करता हूँ, समझे तुम? ऐसा कहता है और वो वहाँ से चला जाता है। डायना जो अपने हाथ की मुट्ठियाँ भींचती है और वहीं सामने ब्रेकफास्ट टेबल पर मारती है और कहती है, तुम देखो मैं तुम दोनों के साथ क्या करती हूँ, ऐसा कहती है। उधर हम ईबो को देखते हैं। जैसे ही ईबो अंदर रूम में एंटर होता है, जान जल्दी से ईबो को अपनी तरफ खींच लेता है। ईबो कहता है, जान का आप क्या कर रहे हैं? जान कहता है, बीबी बस मैं थोड़ा तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ। ईबो अपनी आईज नैरो करता है और कहता है, क्या आपको ऑफिस नहीं जाना? जान कहता है, ऑफकोर्स जाना है, लेकिन उससे पहले मुझे मेरा मॉर्निंग किस चाहिए। ईबो कहता है, पर गगा आपने सुबह ही तो किया था। जान कहता है, तो पर मुझे अभी भी चाहिए, ऐसा कहता है और ईबो के लिप्स पर अपने लिप्स रख लेता है। वो ईबो को बहुत ही पैशनेट तरीके से किस करने लगता है। ईबो भी जान के किसका रिस्पॉन्स कर रहा था। दोनों एक दूसरे को थोड़ी देर किस करते हैं। किस करने के बाद जान ईबो को छोड़ देता है। ईबो और जान दोनों गहरी गहरी सांसें ले रहे थे। ईबो ईबो जो बस जान को ही देख रहा था। जान ईबो की फोरहेड पे किस करता है और कहता है, ठीक है बेबी मैं शाम को आता हूँ और तुम कॉलेज अच्छे से जाना, ठीक है? हाँ, और टाइम से तुम और चेंग दोनों खा लेना, ठीक है? ईबो हूँ कहता है। तभी ईबो कहता है, गगा आप भी अपना ख्याल रख लेना और हाँ अच्छे से लंच कर लेना, ठीक है? और मुझे पता है जब भी आपकी मीटिंग होती है तो आप खाना भूल जाते हैं, खाना बिल्कुल मत भूलना, समझे आप?
तभी जान कहता है, ओके, जैसा मेरी वाइफी का ऑर्डर है मैं वही करूँगा। जान कहता है, ईबो कहता है, गगा मैं कोई लड़की नहीं हूँ, मैं वाइफ ही नहीं हूँ आपकी। तभी जान कहता है, कोई बात नहीं, कुछ दिन में तुम मेरी वाइफ ही बन जाओगी। जा ईबो कहता है, गगा मुझे टीज करना बंद कीजिए। जा, जान जिसके फेस पे एक स्माइल आ जाती है, तभी वो अपना बैग उठाता है और ईबो के लिप्स पे छोटा सा किस करता है और वो सीधा ऑफिस के लिए निकल जाता है। वहीं ईबो और चेंग भी दोनों बाहर आते हैं और अपनी कॉलेज के लिए निकल जाते हैं। अब हम सीधा नाइट का सीन देखते हैं, जहां हम देखते हैं डायना जो लिविंग एरिया में बैठी हुई थी। ईबो और चेंग दोनों कॉलेज से रिटर्न आते हैं। कॉलेज सॉरी ईबो जैसे ही डायना को देखता है वो एक स्माइल करता है। डायना कहती है, ईबो और चेंग तुम दोनों आ गए। चेंग जो डायना के किसी भी सवाल का जवाब नहीं देता। तभी वो देखती है कि चेंग ने किस तरीके से ईबो का हाथ पकड़ा हुआ है। ईबो जो चेंग की तरफ देखता है और कहता है, चेंग जाओ तुम जल्दी से अच्छे से शावर ले लो, तुम्हें पता है ना आज तुमने इतना सारा बास्केटबॉल खेला। चेंग कहता है, ठीक है मुझे पता है, मुझसे थोड़ी स्मेल आ रही है, है ना, इसीलिए तुम आज मेरे बिल्कुल करीब नहीं आए। ईबो जो एक स्माइल करता है और कहता है, ऑफकोर्स तुमसे स्मेल आ रही है और मैं तुमसे इसलिए तुम्हारे करीब नहीं आ रहा, जाओ पहले तुम अच्छे से वॉशरूम में जाके स्नान करो, ऐसा कहता है। चेंग एक स्माइल करता है और वहाँ से चला जाता है। वहीं डायना जो ईबो की तरफ देखती है और चेंग की तरफ, तभी उसके दिमाग में कुछ आता है, वो एक स्मक करती है। अब हम सीधा नाइट का सीन देखते हैं, जहां हम देखते हैं सभी लोग ब्रेकफास्ट टेबल पर थे। डायना, ईबो, जान, चेंग। ईबो सबको अच्छे से डिनर सर्व करता है, सभी अच्छे से डिनर करते हैं। जहां ईबो बार बार आज चेंग को अच्छे से खाने के लिए बोल रहा था। जान जो उन दोनों को ऐसे देखकर स्माइल कर रहा था, लेकिन वहीं डायना के दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। सब लोगों का डिनर फिनिश हो जाता है। उसके बाद चेंग जो खड़ा होता है और कहता है, ईबो आज तुमने कितना सारा खाना खिला दिया, तुम मुझे सच में किसी दिन बहुत सारा मोटा करना चाहते हो। जिस पर ईबो और जान दोनों हंसने लगते हैं। ईबो कहता है, कोई बात नहीं, तुम मोटे हो जाओगे तब भी हम तुम्हें उतना ही पसंद करेंगे जितना हम तुम्हें अब करते हैं, समझे तुम, ऐसा कहता है। जा, जान जो ईबो की बात सुन के हंसने लगता है। चेंग जो अनोइंग सा फेस बनाता है और अपने रूम में चला जाता है। वहीं ईबो जिस सडनली जिसका फ़ोन रिंग होता है, जैसे ही वो फ़ोन देखता है तो वो देखता है फ़ोन उसकी मॉम का था। वो जान से कहता है, गगा मैं भी आता हूँ, मेरी मॉम का कॉल है।
जान हूँ कहता है। ईबो भी अपना फ़ोन लेके वहाँ से चला जाता है। तभी डायना जो जान की तरफ देखती है वो जान से कहती है, जान क्या तुम्हें नहीं लगता कि चेंग और ईबो एक दूसरे के बहुत करीब हैं? चेंग जान कहता है, ऑफकोर्स वो करीब है। डायना कहती है, मुझे वैसे नहीं जान, मैं वैसे कह रही हूँ, ऐसा लगता है जैसे ईबो चेंग से बहुत प्यार करता है और चेंग भी ईबो से बहुत प्यार करता है। जान एक स्माइल कहता है करता है और कहता है, ऑफकोर्स चेंग भी ईबो से बहुत प्यार करता है और ईबो भी चेंग से बहुत प्यार करता है। डायना को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो इतना कुछ कहने की कोशिश कर रही है पर जान अजीब तरीके से रिएक्ट क्यों नहीं कर रहा। तभी डायना कहती है, जान तुम्हें नहीं लगता कि वो दोनों हद से ज़्यादा करीब हैं जैसे तुम और ईबो? तभी जान सडनली डायना को घूर कर देखता है और कहता है, डायना तुम ये क्या कह रही हो, तुम्हें पता भी है कि जान और चेंग का रिश्ता क्या है? डायना कहती है, नहीं जान मैं ऐसा नहीं कह रही, मैं तो बस मैंने जो दे-, देखा। तभी जान कहता है, डायना तुमने कुछ ज़्यादा ही देख लिया है और मैं तुम्हें बता दूं, वैसे भी जान, ईबो और चेंग दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं, समझे तुम? जान डायना कहती है, क्या, क्या, क्या? चेंग जान कहता है, हाँ तुम जानते हो चेंग उसे बिल्कुल यानली सीजे के जैसे प्यार करता है और वो उसे, मैं तुम्हें उन दोनों का रिश्ता एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता, और आइंदा डायना उन दोनों के बारे में ऐसा कुछ कहने से पहले दस बार सोचना, ठीक है? और तुमने जो आज कहा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा डायना, प्लीज़ डायना कुछ भी करना लेकिन चेंग और रिश्ते के बारे में कभी इतना गलत मत सोचना। वो थोड़ा गुस्से में आ जाता है जिस पर डायना थोड़ा डर जाती है और कहती है, सॉरी जान मेरा वो मतलब नहीं था। जान कहता है, डायना तुम्हारा कोई भी मतलब हो लेकिन मुझे आज जो तुमने कहा वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। गुस्से में जान ऐसा कह के वहाँ से चला जाता है। डायना जो अपनी मुट्ठियाँ भींचती है और कहती है, मैंने जान को गुस्सा कर दिया, मैं, मैं ऐसा कैसे सोच सकती हूँ, मुझे सोचना चाहिए कि वो अपने भाई और इस इडियट ईबू को लेके कितना प्रोटेक्टेबल है। माना वो मुझ पर ट्रस्ट करता है लेकिन, लेकिन वो अपने भाई से भी बहुत प्यार करता है और मैं जानती हूँ कि जान कह रहा है वो सच भी है, ऐसा अपने मन में सोचता है। तभी सोचती है। तभी डायना एक गहरी सी सांस लेती है और कहती है, अब मुझे कुछ और करना होगा ताकि मैं जान सकूं कि आखिर इस ईबो को मैं बाहर कैसे निकाल सकती हूँ जान की ज़िंदगी से, ऐसा सोचती है और एक स्मग करती है। उसके बाद हम ईबो को देखते हैं। ईबो जो अपनी मॉम से बात करने के बाद सीधा जान के रूम में जाता है, जहाँ जान पहले से ही वो सोफे पे बैठ के एक फ़ाइल पढ़ रहा था। जान जैसे ही ईबो को देखता है वो अपनी फ़ाइल वहीं रख देता है और ईबो की तरफ अपना हाथ करता है।
बढ़ाता है। ईबो जान का हाथ पकड़ लेता है। जान ईबो को अपने पास बिठाकर उसे अपनी लैब में बिठा लेता है। तभी जान कहता है, क्या हुआ, क्या मॉम ठीक है? ईबो कहता है, हाँ मॉम मुझे बहुत मिस कर रही हैं, इसलिए वो चाहती हैं कि मैं उनसे मिलने आऊँ। जान कहता है, पर बीबी। ईबो कहता है, गगा क्या कल मैं जाऊँ? जान एक गहरी सी सांस लेता है और कहता है, ठीक है तुम जाओ, लेकिन मुझसे प्रॉमिस करो तुम शाम तक वापस आ जाओगे, क्योंकि तुम्हें पता है ना तुम्हें बिना कडल किए मुझे नींद नहीं आती। ईबो कहता है, ऑफकोर्स गगा मैं वापस आ जाऊंगा शाम तक, ऐसा कहता है। जान ईबो के फेस को पकड़ता है और उसके लिप्स पर किस करने लगता है। ईबो भी जान को किस रिटर्न करता है। तभी जान ईबो को ब्राइडल स्टाइल में कैरी करता है और बेड पर ले जाता है। ब्राइडल स्टाइल पे कैरी करके बेड पर ले जाके ईबो को बेड पर लिटाता है और ईबो के ऊपर आ जाता है। दोनों एक दूसरे को बहुत ही हॉट और पैशनेट तरीके से किस करते हैं। किस करते करते ही जान और ईबो दोनों एक दूसरे से बॉडी पे एक भी कपड़ा नहीं होता, दोनों अपने कपड़े निकाल देते हैं। दोनों बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो चुके थे। उसके बाद ईबो और जान मल्टीपल राउंड इंटीमेट होते हैं। दोनों जब पूरी तरीके से सेटिस्फाई हो जाते हैं तब जाकर जब जान को ये फील होता है कि ईबो जो पूरी तरीके से बेहोश हो चुका है, तब जाकर जान ईबो को छोड़ छोड़ता है। उसके बाद वो भी थक कर ईबो के पास ही लेट जाता है और उसे अपने करीब खींच लेता है। वो ईबो के फोरहेड पे किस करता है और उसे ऐसे ही कडल करके सो जाता है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट इसका हम कल देखेंगे कि आखिर अब डायना क्या करेगी, वो जान और ईबो को अलग करने के लिए अब क्या करने वाली है। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का पार्ट आपको कैसा लगा है। Bye bye, take care.